दोस्तों जय हिंद, नमस्कार। अभी देखिए ssc gd constable का जो है फॉर्म आ चुका है और उसकी ऑनलाइन फॉर्म भी भरा रहा है। इस वीडियो में हम आपको मोबाइल से लाइव बताएंगे, आप अपने घर बैठे मोबाइल फ़ोन से आप अपना फॉर्म जो है खुद भर सकते हैं। ठीक है, सारी चीज़ों की जानकारी देंगे तो आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। साथ ही साथ बता दें एसएससी के या थ्रू वैकेंसी है तो एसएससी के अगर आप उसकी साइट पर लॉगिन पासवर्ड नहीं बनाए हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस वीडियो को वीडियो को देख के आप रजिस्ट्रेशन और आईडी पासवर्ड वहां से आप बना सकते हैं। अब चलिए इस वीडियो में देखते हैं फॉर्म भरने की पूरी प्रक्रिया जो कि लाइव बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं एसएससी की यह होम पेज है। यहाँ पे मुझे क्या करना है, इस जो रजिस्ट्रेशन आईडी है यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और मेरा जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन नंबर उसे फिल कर देते हैं और उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन आता है। जो भी मेरा पासवर्ड है उस पासवर्ड को इसमें हम ही इंटर करेंगे और देन यहाँ पे एक कैप्चा मिलता है, उस कैप्चा को इस वे में हम इंटर करेंगे। जो भी लेटर में रहेगा स्मॉल या फिर कैपिटल तो उसी आपको उसी में यहाँ पे फिल करना है। बड़ा है तो बड़ा, छोटा है तो छोटा। देन आपको लॉगिन पे टच कर देना है। हम आपको बता दें जो भी फॉर्म भरना चाहते हैं, जो भी इच्छुक है मेल और फीमेल ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसमें form fillup कर सकते हैं। एजुकेशन की बात करें तो टेंथ मांगी जा रही है और एज आपके अगर अठारह है तो आप form fillup कर पाएंगे। इसमें गर्ल्स और एस सी एस टी की कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है, लेकिन जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट मेल हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे पे करना पड़ेगा। फ्रेंड्स अब जो यहाँ से जो हम आपको लाइव दिखाएंगे काफ़ी आपको ध्यान से देखना और समझना है, ठीक है। यह तीन स्टेप में आपकी पूरी क्लियर हो जाएगा। बेसिक डिटेल्स क्लियर हो चुका है, एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल और डिक्लेरेशन आपका लास्ट में होगा, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं कुछ डिटेल्स ऐसी है जो बेसिक वाला आपको खुद ही यहाँ पे शो कर जाएगा। इसे आपको नीचे चलना है, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा और यहाँ पे देखेंगे एक बार आपसे डिक्लेरेशन अगर मांगेगा तो आपको यहाँ पे दे देना है। सिंपली यहाँ पे सेव का ऑप्शन आएगा, आपको सेव पे टच कर देना है। जैसे सेव पे टच करेंगे देन आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट पे आपको टच कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे टच करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे कैटेगरी आपको चूज करना है। तब मेरा जो कैटेगरी है वह एस टी है, तो एस टी को आपको दो बार यहाँ पे चूज कर लेना है। और देन यहाँ पे नेशनलिटी पूछ रहा है तो नेशनलिटी इंडिया टाइप करना है। और यहाँ पे आइडेंटिटी मार्क पूछ रहा है तो मेरा जो आइडेंटिटी मार्क है यानी कि आइडेंटिफिकेशन, तो कट मार्क, मार्क ऑन या फिर ऐड कर सकते हैं। मेरा नोज पे कट है इसी गर्ल्स का। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि you are bench mark, disability है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको परमानेंट एड्रेस इसमें फिल करना है। कैसे फिल करना है तो देख लीजिए। तो इस प्रकार से आपको एड्रेस फिल करना है, अपने गांव का नाम, पोस्ट ऑफिस का नाम, जिला का नाम, स्टेट और पिन कोड आपको देना है। और नीचे देखेंगे तो आपको डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आपको ऑप्शन में आ जाएगा। और देन आप यहाँ पे देखेंगे तो प्रेजेंट एड्रेस और या परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आपको यस करना है, तो ऑटोमेटिक या इसमें शो हो जाएगा। अदरवाइज आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं। <clears throat> देन नीचे आएंगे तो आपको सेव पे ऑप्शन एक मिलेगा, उससे आपको सेव कर लेना है। और यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन आएगा, इसे आपको क्लोज कर देना है। जैसे क्लोज करेंगे देन आपको इस प्रकार का कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। I agree डिक्लेरेशन है, इसे आपको क्लिक करना है और फाइनली सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपकी जो मेल आईडी है उस पर एक जो है ईमेल और आएगा, उसे आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो चलिए उस ईमेल को लेते हैं। अब देखेंगे तो यहाँ पे इस गर्ल्स की जो ओटीपी है उसके मेल पे आ चुका है, इसे यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और देन यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है मेल वाला में, इसमें आपको पेस्ट कर देना है। देन यहाँ पे एक कैप्चा है, उसे भी आपको फिल कर देना है। कैप्चा जो भी लेटर है उस लेटर में आपको फिल करने के बाद आगे की प्रोसेस जो है आपको करना है। देन आपको सबमिट पे टच कर देना है। जैसे सबमिट पे टच करेंगे यहाँ पे ओटीपी नॉट वैलिड बता रहा है, चेकआउट कर लेते हैं। मिस्टेक था, यहाँ पे कुछ मिस्टेक था, वो सक्सेसफुली हो चुका है। और देन यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, आपको क्या करना है, ओके कर देना है। जैसे ओके करेंगे तो इसी प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, फॉर्म भरना है। फॉर्म भरने के लिए आपको अप्लाई वाला सेक्शन पे जाना है। तो अप्लाई वाले सेक्शन पे जाते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। अब चलिए यहाँ से आपको काफ़ी ध्यान से देखना पड़ेगा। Welcome to welcome Hina Kumari यहाँ पे दे चुका है। अब यहाँ पे एक एक करके आपको अच्छे से समझना है। इसमें कुछ बेसिक डिटेल्स है, जो डिसेबल है उसको कुछ नहीं करना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे और आगे फटाफट बढ़ जाएंगे। इसमें जो भी डिसेबल है उसे आपको कुछ भी नहीं करना है। आप एज में छूट चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं चाहते हैं तो नो करेंगे, क्योंकि रिजर्वेशन वाला को ही मिल पाता है, ठीक है। अगर यस करेंगे तो यहाँ कुछ जो है वो आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पे देना पड़ेगा, तो मुझे इसकी अभी रिक्वायरमेंट नहीं है। एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे और आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर आपको तीन चूज करना है, तो जो भी आपका नज़दीक हो उसे आपको चूज कर लेना है। तो हम यहाँ पे तीन सेंटर को जल्दी से चूज कर लेते हैं और देन हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे एक सेंटर और चूज कर लेते हैं और यह पटना चूज करते हैं और मेरा जो भी यहाँ पे स्टेट है उसे चूज कर लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया एक ऑप्शन को आपको दो दो बार यहाँ पे चूज करना पड़ता है। तो अब यह डिस्ट्रिक्ट ऊपर आ गया, आप डिस्ट्रिक्ट को चूज कर लेते हैं। आपका भी जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा उसे आपको चूज करना पड़ेगा।
देन आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे बताया जा रहा है कि क्या आप अदर अदर स्टेट से, यहाँ पे 20 नंबर में देखेंगे तो बताया जा रहा है कि आप अदर स्टेट में वासित हो गए या फिर नहीं, तो इसे हम सिंपली नो करते हैं। मुझे इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि मेरा प्रेजेंट एड्रेस ही है। अगर आपके पास है तो यस करके उसकी डिटेल्स दे सकते हैं। अब इसकी जो तेईस में मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो चीज़ आपको ध्यान देना है। जैसे कि आपको बता दें इसकी कई ऑर्गेनाइजेशन है, B S F, C I S F, S S B, इस सब की एक एक कैटेगरी है जो अभी हम आपको यह टेबल आपको दिखा देते हैं। मान लीजिए सबसे पहले जो भी आपको ऑप्शन अच्छा लगता है उसे आपको यहाँ पे फिल करना है, जो भी आपका पसंदीदा हो। जैसे कि मान लीजिए कि आपकी जाने की इच्छा है सबसे पहले किसमें, सशस्त्र सीमा बल में, तो डी फिल करना है। उसके बाद दूसरा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में तो ए फिल करना है। तीसरा आपको सिपाही में जाना, तो इस प्रकार से आपको पूरे के पूरे फिल कर देना है। और ये भी आपको दो बार फिल करना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दो बार फिल करना है। तो इसे फटाफट हम कर लेते हैं। देखिए इसमें जो आपको फिल करना है, जो चीज़ आप ऊपर वाले ऑप्शन में फिल करेंगे वही सेम चीज़ आपको नीचे वाले में भी करना है, ठीक है। देन आप आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे देखेंगे तो आपकी हायर एजुकेशन जो भी है आपको यहाँ पे फिल करना है। तो मैं मैट्रिक ही रहने देता हूँ। और यहाँ पे डिटेल्स ऑफ क्वालिफिकेशन में आपको जो भी स्टैंडर्ड देना आप दे सकते हैं। मैं अपना टेंथ देता हूँ। यहाँ पे स्टेटस में हम पासवर्ड लिखता हूँ। मेरा जो परसेंटेज है, आपका जो भी परसेंटेज होगा आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। परसेंटेज में क्या देना है तो रोल नंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे आ चुका है। परसेंटेज में मेरा फिफ्टी नाइन पॉइंट जीरो जीरो है, तो हम इसे इतना रहने देते हैं। और इसमें आपको और भी कुछ नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं इसे सार्वजनिक करना तो आप यस करेंगे, नहीं तो नो करें। इसमें कोई यस भी कर सकते हैं, नो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब नीचे आएंगे, नीचे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान क्या देना है, फोटो को जो साइज होना चाहिए बीस से पचास के बी के बीच में और सिग्नेचर के दस के बीस के बी के बीच में। इसमें आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है कि फ़ोटो की साइज़ कैसे करें तो उसकी लिंक के वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उससे आप चेकआउट जरूर कीजिएगा। काफ़ी आसानी और सही तरीके से समझाया गया है, उसे आप समझ जाएंगे और किसी भी फ़ोटो सिग्नेचर को आप साइज़ कम कर पाएंगे। अब चलिए क्या करते हैं, और यहाँ पे आपकी जो फ़ोटो है वह सत्ताईस जुलाई के बाद का होना चाहिए, ये चीज़ आपको यहाँ पे दर्शाना है। अब चूज कर लेते हैं और वह फ़ोटो और जो सिग्नेचर है उसको हम यहाँ पे डन कर लेते हैं, यानी कि उसे यहाँ पे इंसर्ट कर लेते हैं। अब मेरा जो सिग्नेचर है इसे भी हम यहाँ पे लेआउट कर लेते हैं और देन नीचे जाएंगे तो आपको ये I agree पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे एक कैप्चा मिलेगा, उस कैप्चा को आपको फिल कर देना है। कैप्चा को फिल करने के बाद आगे की जो कार्रवाई होगा आप देखेंगे तो नीचे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस। एक बार आप फिर से ऊपर जाएंगे, एक बार सही से आप चेकआउट कर लेंगे कहीं कुछ छूट तो नहीं रहा है, क्योंकि जैसे छूटेगा तो फिर आपको बैक जाके फिर से आपको प्रोसेस करना पड़ेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। नीचे आएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो तीन चीज़ें आता है, तो हम प्रीव्यू पे टच करते हैं। जैसे प्रीव्यू पे टच करेंगे तो सब चीज़ सही रहेगा तो किसी प्रकार का इंटरफेस आपको जो है देखने को मिल जाएगा। सभी चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, सभी चीज़ यहाँ पे दिखाई दे चुका है, ठीक है। अब क्या करना है, अगर आप एडिट मॉडिफाई करना चाहते हो तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हो तो सबमिट करना चाहते हैं तो सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो इस प्रकार का कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। देन कुछ इस प्रकार का फिर से आपको ऑप्शन आएगा, यहाँ पे भी आपको ओके कर देना है। प्रिंट करना चाहते हैं तो आप प्रिंट ले सकते हैं, प्रिंट बाद में भी ले सकते हैं, अभी आप ओके कर दीजिए। जैसे ओके करेंगे तो आपकी जो फॉर्म है वह फाइनली सक्सेसफुल यहाँ पे सबमिट हो चुका है। अब प्रिंट करने के लिए क्या करना है, प्रिंट के ऑप्शन पे आपको जाना है। डाउनलोड भी आप कर सकते हैं, कई सारा चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, पेमेंट स्टेटस। तो जो एस सी एस टी है उसकी कोई भी पेमेंट यहाँ पे लगता नहीं है, गर्ल्स का भी नहीं लगता है, तो इसलिए ऑप्शन दिया नहीं है। तो चलिए इसे हम प्रिंट पे चलते हैं और उससे जो फॉर्म सबमिट हुआ है उसे हम प्रिंट कर लेते हैं। अब देखेंगे पीडीएफ के रूप में मुझे यह प्राप्त हो जाएगा, जो कि कुछ इस प्रकार से आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। देख सकते हैं फाइनल सबमिशन का यह प्रिंट आउट है। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी डाउट कमेंट है, कोई भी क्यूरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ओके, जय हिंद।